फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंग्लिश पोइट Robert Southey की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है After Blenheim. फ्रेंड्स, ये जो पोएम थी ये 1796 में लिखी गई थी और ये एक anti-war poem है, यानी वॉर के जो इफ़ेक्ट्स होते हैं, जो एडवर्स इफ़ेक्ट्स होते हैं, किस तरह से लोगों को परेशानियां होती है, किस तरह से उनकी ज़िंदगियां बर्बाद हो जाती हैं, इस बारे में इस पोएम में बताया गया है। यानी वॉर के जो गलत इफ़ेक्ट्स होते हैं उनके बारे में यहाँ बताया गया है। ये जो पोएम है ये एक ballad फॉर्म में लिखी गई है और साथ ही ये पोएम 66 लाइंस की है। इसे 11 स्टैंजाज में बांटा गया है और हर स्टैंजा में 6 लाइंस हैं। साथ ही इस पोएम की राइम स्कीम है A B C B D D. Friends, इस पोएम का ये जो टाइटल है After Blenheim, इसमें ये जो Blenheim है ये Battle of Blenheim को डिनोट करता है। Battle of Blenheim जो है ये eighteenth century की one of the most famous battles में से एक है। ये ब्रिटिश आर्मी और स्पेनिश आर्मी, इन दोनों के बीच में यहाँ पर ये जंग हुई थी जिसमें ब्रिटिश आर्मी की जीत हुई थी और बहुत ही ज़्यादा फेमस रहा है ये वॉर। लेकिन साथ ही यहाँ ये नोटिस करने वाली बात है कि इतने बड़े वॉर में बहुत सारी कैजुअलिटीज़ हुई और ना सिर्फ सोल्जर्स यानी सैनिकों की सिर्फ डेथ नहीं हुई, बल्कि जो कॉमन मैन थे उन्हें भी बहुत कुछ झेलना पड़ा, उनकी भी जानें गई हैं, उनकी भी प्रॉपर्टीज़ चली गई हैं। और इतना कुछ होने के बाद भी वो जो कॉमन मैन हैं उन्हें ज़्यादा परेशानी नहीं है। वो कहते हैं कि इस तरह की चीज़ें तो जंग में होती ही रहती हैं, हम जीत गए थे ना, बस इतना ही काफ़ी है। आगे इस पोएम को पढ़ेंगे तो हम और बेहतर तरीके से इन सभी बातों को समझेंगे। फ्रेंड्स, Robert Southey एक English romantic poet, historian, biographer और एसेइस्ट थे। उनका जन्म हुआ था 12 अगस्त 1774 में और उनकी डेथ हुई थी 21 मार्च 1843 में। साथ ही वो 1813 में अपनी डेथ तक एक पोएट लॉरेट भी रह चुके हैं। उनकी फेमस वर्क्स में After Blenheim, Goldilocks and the Three Bears ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। It was a summer evening, यानी गर्मी का मौसम था और शाम का समय था। Old Casper's work was done. और यहाँ पर हम एक पहले कैरेक्टर के बारे में जानते हैं जो कौन है, उसका नाम है कैस्पर। और चूंकि वो थोड़ा बूढ़ा इंसान है इसलिए उसके लिए ओल्ड कैस्पर यूज़ हुआ है। तो ये जो कैस्पर है, ये जो बूढ़ा कैस्पर है, इसका काम खत्म हो चुका है। And he before his cottage door was sitting in the sun. और ये क्या कर रहा था, अपनी झोपड़ी के दरवाजे के सामने धूप में बैठा हुआ था, अपने काम से फ्री था और शाम के समय का मज़ा ले रहा था।
And by him sported on the green his little grandchild Wilhelmine. और उसके बगल में जो हरी घास थी उस पर खेल रहा था। कौन खेल रहा था? तो उसकी ग्रैंड चाइल्ड खेल रही थी, उनकी पोती खेल रही थी और उसका क्या नाम था? तो Wilhelmine. She saw her brother Peterkin roll something large and round. अब ये जो विलहेलमीन है, इसने अपने भाई जिसका नाम था पीटरकिन, उसे देखा, देखा कि पीटरकिन क्या कर रहा था, एक लार्ज यानी बड़ी और गोल चीज़ को यूँ ही घुड़का रहा था, रोल कर रहा था। Which he beside the rivulet in playing there had found, जो कि उसने रिव्यूलेट यानी उस छोटी सी नदी के बगल में खेलते हुए पाया था। एक गोल बड़ी सी चीज़ मिली थी उसे उस नदी के पास खेलते हुए और वो उसे रोल कर रहा था। He came to ask what he had found that was so large and smooth and round. तो वो उस चीज़ को अपने साथ अपने ग्रैंडफादर के पास लेके आया, ओल्ड कैस्पर के पास लेके आया और उसने अपने ग्रैंडफादर से पूछा कि आखिर ये क्या चीज़ है जो इतनी बड़ी है, इतनी स्मूथ है और यूँ गोल है। अब आगे क्या होता है, old Caspar took it from the boy who stood expectant by. उस ओल्ड कैस्पर ने, उस बूढ़े कैस्पर ने क्या किया, उस लड़के से, पीटरकिन से वो चीज़ ली और पीटरकिन क्या था, वो बगल में खड़ा था अपने ग्रैंडफादर के, बहुत एक्सपेक्टेंट था, उसे उम्मीद थी कि अब उसे पता चलेगा कि आखिर ये चीज़ क्या है। And then the old man shook his head and with a natural sigh. तो अब क्या हुआ, वो जो बूढ़ा आदमी, ये जो कैस्पर था, उसने अपना सिर हिलाया और एक आह भरी। यानी जब हम परेशान होते हैं, दुखी होते हैं, तो जिस तरह से हम सिर हिलाते हैं, आहें भरते हैं अपना दुख दिखाने के लिए, बिल्कुल वैसा ही एक्सप्रेशन यहाँ पर इस कैस्पर ने भी दिया। Tis some poor fellow's skull, said he, who fell in the great victory. यानी ये क्या है, ये किसी गरीब इंसान का क्या है, स्कल है, उसकी खोपड़ी है। यानी हमारे सर का जो हड्डियों का ढांचा होता है उसे स्कल कहा जाता है और ये ज़रूर ही किसी गरीब इंसान का खोपड़ी है, उसके सिर का हड्डियों का ढांचा है। और ये इंसान कौन होगा, तो जो उस बड़ी विक्ट्री में, उस बड़ी जो जीत हुई थी, बैटल ऑफ Blenheim में जो जीत हुई थी, उसमें ज़रूर ही ये मारा गया होगा। तो उसी इंसान की ये क्या है, ये स्कल है, खोपड़ी है। I find them in the garden for there's many here about. यानी मुझे ये कहाँ मिलते रहते हैं, तो हमारे बगीचे में, हमारे गार्डन में मुझे ये मिलते रहते हैं इस तरह की खोपड़ियाँ, क्योंकि वहाँ पर क्या है, बहुत है, मैनी है।
And often when I go to plough the ploughshare turns them out. और अक्सर जब मैं क्या करता हूँ, उस गार्डन में हल चलाने जाता हूँ, उस गार्डन को प्लाव करने जाता हूँ, तो उस हल में फंस कर क्या होता है, ये खोपड़ियाँ, ये स्कल जो है वो बाहर निकल आती हैं। मुझे इस तरह की बहुत सारी खोपड़ियाँ मिलती हैं। For many thousand men said he were slain in that great victory. और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हज़ारों आदमी उस बड़ी जंग में, उस बड़ी जीत में मारे गए थे। बहुत बड़ी लड़ाई चली थी, बहुत सारे सैनिकों की जान गई थी और उन सभी की लाशें क्या थी, इसी ज़मीन पर सड़ गई थी। तो इसीलिए हमें यहाँ पर उन लोगों की जो खोपड़ियाँ हैं, उन लोगों के जो शरीर के कुछ पुराने हिस्से हैं, वो यूँ ही मिलते रहते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन हाँ, वो जंग जो थी वो बहुत बड़ी विक्ट्री थी। आप बार बार देख सकते हैं यहाँ पर वर्ड्स रिपीट हो रहे हैं, ग्रेट विक्ट्री, यानी बाकी चीज़ों पर ध्यान नहीं देना है, इस बात पर ध्यान देना है कि जो जीत थी वो ग्रेट थी, महान थी, उस पर हमें ध्यान देना है। Now tell us 'twas all about, young Peterkin he cries. तो अब ये सब कुछ सुनने के बाद बच्चे जो थे वो बड़े एक्साइटेड हो गए। अब उन्हें जानना है कि क्या कुछ हुआ था। ये जो पीटरकिन है वो कहता है कि हमें बताइए, जो कुछ भी हुआ था सब कुछ बताइए हमें। And little Wilhelmine looks up with wonder waiting eyes. और ये जो विलहेलमाइन है ये भी अपने ग्रैंडफादर की तरफ बड़ी बड़ी आंखें करके देख रही थी कि अब हमें पता चलेगा क्या हुआ। एक्साइटेड थी ये भी। Now tell us all about the war and what they fought each other for. अब हमें सब कुछ बताइए उस जंग के बारे में, और ये जंग क्यों हुई थी, क्यों वो आपस में लड़ रहे थे, इस बारे में भी बताइए। हर वॉर का, हर जंग का कोई रीज़न होता है, तो हमें सब कुछ बताइए, हमें जानना है। It was the English, Caspar cried, who put the French to rout. यानी यहाँ पर कैस्पर क्या बताते हैं कि जो इंग्लिश मैन थे, जो ब्रिटिश मैन थे, उन्होंने क्या किया था, फ्रेंच पीपल जो थे उन्हें हरा दिया था, उन्हें उनकी जगह दिखा दी थी, उन पर जीत पा ली थी। But what they fought each other for I could not well make out. मगर आखिर उन दोनों ने ये जंग क्यों लड़ी थी, ये जंग आखिर क्यों हुई थी, ये मुझे सही से याद नहीं है, इस बारे में मुझे सही से पता नहीं चला। जंग हुई थी दो सेनाओं में ये पता है, लेकिन उस जंग का क्या कारण था ये मुझे नहीं पता। But everybody said, quoth he, that was a famous victory. लेकिन हर कोई मुझसे यही कहता था, हर किसी ने मुझे यही बताया है कि वो एक बहुत ही मशहूर जीत दी थी, बहुत मशहूर जीत थी, सभी उस जीत के बारे में बात किया करते थे। क्यों ये जंग हुई ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन जीत जो हुई थी वो बहुत पॉपुलर रही थी, इतना पता है।
My father lived at Blenheim then, yon little stream hard by. यानी मेरे जो फादर थे वो कहाँ रहते थे? Blenheim में रहा करते थे। वहाँ पर एक छोटी सी झील के बगल में, एक स्ट्रीम के बगल में उनका घर था, वहीं वो रहते थे। और ये किसके फादर की बात हो रही है? तो इस ओल्ड कैस्पर के फादर की बात हो रही है। They burnt his dwelling to the ground and he was forced to fly. अब जब ये जंग हुई तो क्या हुआ, उन सेनाओं ने मेरे फादर का घर जला दिया, उसे जलाकर राख कर दिया और मेरे फादर को वहाँ से भागना पड़ा। Blenheim छोड़कर मेरे फादर को भागना पड़ा। So with his wife and child he fled, nor had he where to rest his head. तो इसलिए उसे अपनी वाइफ, अपनी बीवी और अपने बच्चे के साथ Blenheim को छोड़कर भागना पड़ा, क्योंकि उसके पास रहने के लिए अब कोई जगह नहीं बची थी। वो कहीं अपना सिर रखकर आराम नहीं कर सकता था, तो इसलिए उसे वहाँ से भागना पड़ा। With fire and sword the country round was wasted far and wide. अब यहाँ पर क्या कह रहा है ये ओल्ड कैस्पर कि पूरी कंट्री में क्या थी, आग लगाई जा रही थी, दंगे हो रहे थे और सॉर्ड का यूज़ हो रहा था, यानी लड़ाइयाँ लड़ी जा रही थी, जंग हो रहे थे। और इससे क्या हो रही थी कि पूरी कंट्री जो है वो वेस्ट हो रही थी, बर्बाद हो गई। वो पूरी जो जगह थी Blenheim की, इतना वहाँ पर जंग हुआ, इतना वहाँ आक्रोश था कि वो पूरी जगह ही बर्बाद हो गई। And many a childing mother then and new born baby died. और इस सब में क्या हुआ कि बहुत सारी माएँ और बहुत सारे नए नए जन्मे बच्चे, उनकी मौत हो गई। वो उस जंग से जल्दी बाहर नहीं निकल पाए, Blenheim छोड़कर वो जल्दी से भाग नहीं पाए और इसलिए क्या हुआ, उस जंग के दौरान, उन दंगों के दौरान उनकी भी डेथ हो गई। But things like that you know must be at every famous victory. लेकिन एंड में अब यहाँ पे वो कैस्पर क्या कहता है कि तुम्हें तो पता है इस तरह की चीज़ें होती ही रहती हैं। अरे आखिर वो बहुत ही ज़्यादा मशहूर जीत थी, बहुत ही शानदार जीत थी, तो उसमें तो लोगों की जान जाएगी ही। यानी एक जंग हुई, उसमें हम जीत गए हैं, लोगों की जान तो जाती ही है, कैजुअलिटीज़ होना तो बहुत ही नॉर्मल सी बात है, इस पर ध्यान मत दो, ये देखो कि ये कितनी महान जीत थी। They say it was a shocking sight after the field was won. यानी जब ये जंग जीत ली गई तो उसके बाद जो सामने नज़ारा था वो बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग था, चौंका देने वाला था, क्योंकि बहुत सारी लाशें बिछी हुई थी। For many thousand bodies here lay rotting in the sun, क्योंकि हज़ारों लाशें क्या थी, वो सूरज की गर्मी में सड़ रही थी। बहुत बड़ी जंग हुई थी, बहुत सारी कैजुअलिटीज़ हुई थी, सोल्जर, कॉमन मैन सभी मारे गए थे और अब उतने सारे लोगों को दफनाया नहीं गया था, तो उनकी लाश क्या थी, वो यूँ ही ज़मीन पर पड़ी पड़ी सड़ रही थी।
But things like that you know must be after a famous victory. लेकिन इस तरह की चीज़ें तुम्हें तो पता है होती ही रहती हैं एक शानदार जीत के बाद। इस तरह की जीत जब होती है तो ये इस तरह की कैजुअलिटीज़ जो हैं वो होती ही रहती हैं। Great praise the Duke of Marlborough won and our good Prince Eugene. यानी यहाँ बताया जा रहा है कि इस जंग में किसकी जीत हुई थी, तो हमारे जो प्रिंस थे उस समय में यूजीन, उनकी जीत हुई थी और साथ ही मार्लब्रो के जो ड्यूक थे उनकी जीत हुई थी। इन दोनों की सेनाओं ने मिलकर ये जंग लड़ी थी और ये जीत गए थे। Why it was a very wicked thing, said little Wilhelmine. अब ये जो बच्ची है इसे अपने ग्रैंडफादर के व्यूज़ समझ में नहीं आ रहे। वो कहती है कि इतने लोग मर गए, कितनी गलत बात है ये, कितनी विकेड थिंग है, गलत चीज़ है। Nay nay my little girl, quoth he, it was a famous victory. यानी नहीं नहीं मेरी प्यारी छोटी बच्ची, ये कोई गलत चीज़ नहीं है, बल्कि ये तो एक फेमस विक्ट्री थी, बहुत बड़ी जीत थी। इस तरह की चीज़ें होती हैं, तुम मौत के बारे में मत सोचो, तुम ये सोचो कि जीत जो हुई वो कितनी महान थी। And everybody praised the Duke who this great fight did win. और सभी ने क्या किया, उस ड्यूक की, उस राजा की तारीफ की जिसने ये लड़ाई जीती थी। But what good come of it at last, quoth little Peterkin. अब इन बच्चों ने इस पूरी कहानी को सुना जंग के बारे में, लेकिन उन्हें कुछ बातें समझ में नहीं आई, तो वो अपने ग्रैंडफादर से पूछ रहे हैं। पीटरकिन पूछता है कैस्पर से कि ये जंग हुई वो तो ठीक है, लेकिन आखिर इस जंग से हमें क्या मिला, इस जंग का आखिर क्या फ़ायदा हुआ। Why that I cannot tell, said he, but was a famous victory. यानी ये तो मैं तुम्हें नहीं बता सकता कि इस जंग का क्या फ़ायदा हुआ, जब ये जंग ख़त्म हुई तो उससे लोगों को क्या फ़ायदा हुआ, लेकिन मुझे इतना पता है कि ये एक बहुत ही ज़्यादा फेमस विक्ट्री है और इसी बात पर हमें ध्यान देना है, इस पर ध्यान नहीं देना कि ये जो जंग चल रही थी इससे कितने लोगों की मौत हुई। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। बहुत ही फेमस पोएम है और दिखाती है कि वॉर की जो कैजुअलिटीज़ होती हैं, वॉर के जो इफ़ेक्ट्स होते हैं, वो कैसे लोगों को परेशान करते हैं, उनकी ज़िंदगियों को बदल देते हैं। लेकिन आज भी कुछ लोग ऐसे हैं जो इन चीज़ों से अपनी नज़रों को मोड़ लेते हैं, बस ये याद रखते हैं कि वॉर में किसकी जीत हुई, किसकी हार हुई, ये नहीं कि कितने लोगों की जान गई। तो फ्रेंड्स ये थी Robert Southey की पोएम After Blenheim. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।